हेलो दोस्तो आज हम जाने वाले हैं भूटान की एक ऐसी जगा जिसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं हमारा गुरूप कुल आट लोगों का है पहले हम चामुर्ची जाएंगे फिर वहां से पैदल भूटान के लिए निकलेंगे हमारा सफर सुभा नौ बजे शुरू हुआ चामुर्ची से भूटान परवेश करने के बाद हमने थोड़ी देर आराम की और फिर आराम करने के बाद आगे की और बढ़ चले आज का हमारा टार्गेट इन पहाडों को पार करने के बाद इन बादलों के पास जाने का है यह गर बुटान रानी का है जो अभी खंडर बन चुका है हम पहले पहाड को पार करकर किसी गाउं में प्रवेश कर चुके है थोड़ा देर आगे चलने के बाद हमें एक नदी दिखें पहाड में आए मॉसकों नहाजी इसको गॉस्ट मॉसकों नदी पाली एक दाम मॉसकों भावा है और हाट इसको प्रवेश को पार किसी गाउं मॉसकों नदी में नहाने के बाद हम आगे बढ़ने के लिए तयार थे रास्ते में ही हमने चलते चलते खाना खा लिया और फिर आगे बढ़ते रहे हमारा लक्ष काफी दूर था और हम थोड़ी दूर चलने के बाद बैठने लगे चलते चलते हमें कई गाउं दिखाए पड़े हम अपने लक्ष के बहुत पास आ चुके थे और हमें बादल बहुत करीब दिखाई पड़े हम अपने लक्ष के पास आ चुके थे यह भूटान की कौन सी जगा है यह हमें भी नहीं पता पर हम यहां पहुँच चुके थे यहां बहुत ठंड थी इसलिए हम यहां थोड़ी देर रुखने के बाद हम यहां से निकल पड़े यह वही नदी है जिस पर हम आने वक्त नहाए थे हम यहां से निकल कर चामुर्ची पार्क के लिए आगे बढ़ गए थे जिए बाद हम आगे घटी पार्क में बहुत ख़तरनाक पार्क है किया एद देख तुन कल थोड़े हो देख देख लाख देख लागे हो उन्हां इंदेपड देख लागी हुआ हम पहने से पहने समर्ची और चमर्ची पार्क काहि हम थान और चमर्ची कर बीच में है, इठो बोर्डर कर आए यह पार्क इंडिया और बुटान के बॉर्डर पर है यहां से बुटान के पहाड बहुत सामने दिखाई पड़ते हैं बारिस आने वाली थी और बादल बहुत काले हो चुके थे हम यहां से निकल कर चामुर्ची के तरफ जाने लगे अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ख्रीपा सस्क्राइब जरूर कर दे और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे